नमस्कार, स्वागत है आप सभी का the level 10 current affairs में। और आज हम 20 मई 2020 के current affairs डिस्कस करेंगे। और हमारा पहला क्वेश्चन, किस संस्थान ने कोविड नाइन्टीन के लिए एक नया आरटीपीसीआर परीक्षण विकसित किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी रायपुर, एम्स रायपुर ने विकसित किया है। अब हम थोड़ा सा जानते हैं इस टेस्ट के बारे में। एम्स की फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science Raipur. इसने क्या किया, कोविड नाइन्टीन के लिए एक आरटीपीसीआर का एक नया टेस्ट तैयार किया है जो कि एक घंटे 45 मिनट में टेस्ट को कंफर्म कर देगा कि कोविड है या नहीं है। और ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, मतलब पाँच सौ रुपये में एक टेस्ट हो जाएगा। और यह टेम्प मतलब साइमल्टेनियसली 94 सैंपल्स को एक साथ टेस्ट कर देगा। अगला क्वेश्चन, किस राज्य की साइबर सिक्योरिटीज़ ने भारत में स्टार्टअप के लिए पहला साइबर सुरक्षा एक्सीलरेटर हैक्स लॉन्च किया है? यहाँ पे आप देख सकते हैं साइबर सिक्योरिटी CSCOE मतलब सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किसने लॉन्च किया है हैक। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, कर्नाटका ने यह लॉन्च किया है। अब हम इसके बारे में जानते हैं। कर्नाटका ने स्टार्टअप के लिए पहला cyber security accelerator programme hack launch किया है। यह प्रोग्राम ऐसे टाइम पर आया है जब कोविड नाइन्टीन के लिए गवर्नमेंट के ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की सर्वेलांस और सेफ्टी की कमी के बारे में डिस्कशन हो रहा है। प्राइमरली इंडिया साइबर सिक्योरिटी के लिए ग्लोबल कंपनीज पे बहुत ज़्यादा डिपेंड रहता है और ये जो प्रोग्राम है हैक्स, ये इंडिया को आत्मनिर्भर बनाएगा, मतलब एक तरह से हमें सेल्फ रिलायंट हो जाएंगे। और इस प्रोग्राम में स्टार्टअप को भी सपोर्ट किया जाएगा। और इस प्रोग्राम को एक कंपनी है साइसेक के द्वारा इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, जो कि जितनी भी कंपनीज होती हैं ना उनके लिए एक साइबर सेफ एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है, मतलब कंपनियों के लिए एक साइबर सेफ एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है। और ये जो साइसेक है ना वो Indian Institute of Science Bengaluru में स्थित है। और ये जो प्रोग्राम है इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जितनी भी इंडस्ट्रीज़ हैं उनके लिए cyber safe and conducive environment provide करना है, मतलब कि उनको कोई थ्रेट्स ना हो साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन, कितने शहरों को कितने शहरों को कचरा मुक्त शहरों की पाँच स्टार रेटिंग मिली है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी सिक्स। अब देखिए, आप देख सकते हैं जो minister of state for housing and urban affairs Hardeep S Puri ने एक ना मतलब एक रिजल्ट निकाला है star rating of garbage free cities का। इसमें कितने इसमें रेटिंग्स दी गई हैं, जो सिटीज़ हैं उनको रेटिंग्स दी गई हैं, जिसमें जो पाँच छः सिटीज़ हैं उनको फाइव स्टार रेटिंग्स मिली हैं। जैसे आप देख सकते हैं अंबिकापुर, राजकोट, सूरत, मैसूर, इंदौर और नवी मुंबई, इन छः जो सिटीज़ हैं इनको फाइव स्टार रेटिंग मिली है। और सिक्सटी फाइव सिटीज़ हैं इनको थ्री स्टार रेटिंग्स मिली है और सत्तर सिटीज़ को एक स्टार रेटिंग मिली है। और ये रेटिंग मिली है गार्बेज फ्री सिटीज़ के लिए इनका रिजल्ट आया था। और इसी तरह का एक प्रोग्राम ना जनवरी 2018 में स्टार्ट किया गया था इनके द्वारा, जिसका नाम था स्टार रेटिंग प्रोटोकॉल। अगला क्वेश्चन, किस बैंक ने एक विशेष गोल्ड लोन कारोबार शुरू किया है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, केनरा बैंक ने स्टार्ट किया है। ये एक gold, gold loan business vertical programme है। आप देख सकते हैं कि ये जो प्रोग्राम है, जो गोल्ड लोन, इसमें क्या होगा, जैसे कि अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से मार्केट में लिक्विडिटी नहीं है, तो लिक्विडिटी को बढ़ाने के लिए, मार्केट में लिक्विडिटी को इंक्रीज़ करने के लिए यह प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है केनरा बैंक के द्वारा। और इसमें क्या होगा, जितने भी कोई भी पर्सन होगा, कोई भी बिजनेसमैन जाके बैंक से लोन ले सकता है गोल्ड को गिरवी रखकर। और इसके अंदर जो इंटरेस्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम है, आप देख सकते हैं seven point eight five percent interest है। और ये जो लोन लिया जा सकता है वो हमारे डिफरेंट डिफरेंट पर्पज़ के लिए लिया जा सकता है, जैसे कि एग्रीकल्चर और उसके अलाइड एक्टिविटीज़ के लिए, बिजनेस की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, हेल्थ इमरजेंसी के लिए या फिर पर्सनल नीड्स के लिए भी लिया जा सकता है। और इसके अंदर जो लोन प्रोवाइड किया जाएगा वो एग्रीकल्चर के लिए 10 लाख रुपए और जो एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटी, एक्टिविटीज़ के लिए 20 लाख रुपए तक का लोन लिया जा सकता है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में Penang Andamanese is in news, मतलब समाचारों में है, यह क्या है? इसका आंसर है ऑप्शन बी, पाम ट्री। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये क्या है, ये जो हमारे पाम ट्रीज है ना, ये आई यू सी एन की क्रिटिकल एंडेंजर्ड की लिस्ट में है। और ये जो मेनली जो ये पाए जाते हैं, मतलब ये एंडेमिक है, सबसे ज़्यादा ये यहाँ पे ही पाए जाते हैं माउंट हैरियट नेशनल पार्क जो कि साउथ अंडमान में है, मतलब ये यहीं पर एंडेमिक है। लेकिन ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इसका जो दूसरा होम है वो तिरुवनंतपुरम के Jawaharlal Nehru tropical botanical garden and research institute, मतलब ये इनका दूसरा घर मिल गया, यहाँ पे भी, यहाँ पर भी ये पाए गए हैं। अगला क्वेश्चन, आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत कौन सा ऑनलाइन शिक्षा कार्यक्रम कक्षा 1 से 12 तक के लिए शुरू किया गया है? इसका सही आंसर है पीएम ई विद्या। ऑप्शन ए के साथ आप देख सकते हैं पीएम ई विद्या। अब हम इस, इस जो कैंपेन्स है, जो हमारा प्रोग्राम है, उसके बारे में जानते हैं। जो फाइनेंस मिनिस्टर है हमारी nirmala sitharaman के द्वारा जो इकोनॉमिक, जो हम सॉरी जो एजुकेशन सेक्टर को बढ़ावा देने के लिए कई सारे इन्होंने इनिशिएटिव चलाए हैं, जिसमें पहला है हमारा जैसे पीएम ई विद्या। इसमें क्या होगा, कई सारी जो स्कीम्स लाई गई हैं इसके अंदर इंक्लूड्स हैं, जो हम एक एक करके देखते हैं। जैसे पहली है दीक्षा, जो कि एक one nation one digital platform है। और ये जो मेन जो स्टार्ट किया गया है ये हमारा इसलिए स्टार्ट किया गया है क्योंकि ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए।
जो हमारा दीक्षा पोर्टल है उसके अंदर क्या होगा, जितनी भी स्कूल एजुकेशन है ना उनके लिए, उनको ई कंटेंट प्रोवाइड करने के लिए यह डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं दीक्षा के बारे में, ठीक है। दूसरा है हमारा टीवी। टीवी में क्या है, वन क्लास वन चैनल। इसमें क्या होगा, जो क्लास एक से बारह तक के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक डेडिकेटेड चैनल प्रोवाइड किया जाएगा ताकि वो अपनी पढ़ाई को कोविड लॉकडाउन के टाइम पे भी कंटिन्यू कर सकें। तीसरा है हमारा स्वयं ऑनलाइन। इसमें क्या होगा, जितने भी हमारी स्कूल और हायर एजुकेशन के लिए जितने भी कोर्स है ना वो ऑनलाइन प्रोवाइड किए जाएंगे। और एक है आईआईटी पाल। आईआईटी पाल में क्या होगा, आईआईटी जे डबल ई और नीट की तैयारी कराई जाएगी। और एक है डेसी, आप देख सकते हो जिसकी फुल फॉर्म है डिजिटली एक्सेसिबल इंफॉर्मेशन सिस्टम। इसमें क्या होगा, जितने भी हमारे डिफरेंटली एबल्ड पर्सन है ना उनको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा। अब कुछ और भी प्रोग्राम्स हैं इसके अंदर, जैसे आप देख सकते हैं मनोदर्पण इनिशिएटिव। इसमें क्या होगा, साइको सोशल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा। जैसे कि अभी मेंटल हेल्थ और इमोशनल को लेकर काफ़ी काफ़ी मतलब थोड़े से परेशान रहते हैं लोग, तो उसमें क्या प्रोवाइड किया जाएगा, एक साइको सोशल सपोर्ट प्रोवाइड किया जाएगा। किस किस को, स्टूडेंट्स को, यहाँ पे आप देख सकते हो टीचर्स को, फैमिलीज को मेंटली सपोर्ट किया जाएगा इस प्रोग्राम के द्वारा, मनोदर्पण। अगला है हमारा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो यहाँ पे एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए इन्होंने ये डिसाइड किया है कि जो हायर एजुकेशन है इसको और ज़्यादा बढ़ाना है, ई लर्निंग को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड करना है। इसके लिए जितनी भी हमारी टॉप हंड्रेड यूनिवर्सिटीज़ है ना उसके अंदर ऑनलाइन कोर्सेज स्टार्ट किए गए हैं। और आप देख सकते हैं national curriculum and pedagogical framework. इसमें क्या होगा, जितने भी छोटे बच्चे होते हैं ना उनकी स्टूडेंट्स, उनकी पढ़ाई पे ध्यान दिया जाएगा कि उन्हें किस तरह से पढ़ाना है, मतलब अर्ली चाइल्डहुड। और अगला देख सकते हैं national foundational literacy and numeracy mission. इसके अंदर क्या होगा, जो एज ग्रुप जो है तीन से ग्यारह तक के बच्चों को नेसेसरली इन्फॉर्म मतलब एजुकेशन मिल रही है कि नहीं, इस चीज़ पर इंश्योर किया जाएगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में I N L C U L fifty seven समाचारों में है, यह क्या है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, यह seventh landing craft utility L C U M K fourth class का है। अब हम इसके बारे में जानते हैं। आप यहाँ पे इमेज में देख सकते हैं, ठीक है। ये जो हमारा landing craft utility ship I N L C U L fifty seven है, ये हमारा ये इंडियन नेवी का एक वारशिप है जो कि पोर्ट ब्लेयर में कमीशन हुआ है। और यह Garden Reach Ship Builders and Engineers Limited के द्वारा, मतलब जी आर एस ई के द्वारा ये बनाया गया है। और यह जो हमारी मार्क फोर्थ क्लास है ना, ये उसका ना पांचवा मतलब सॉरी सातवां मतलब ये landing landing craft utility ship है जो कि सातवीं है। और इसकी जो पहली शिप थी ना उसका नाम था I N L C U L fifty one, जो कि दो हज़ार सत्रह में कमीशन हुई थी। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो चीफ जो है नेवी के स्टाफ के वो है एडमिरल करम सिंह करमवीर सिंह।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में हाको परंपरा समाचारों में है, यह किस देश से संबंधित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, यह जापान से संबंधित है। अभी देखो लॉकडाउन लगा हुआ है तो ना जितने भी जापान के जितने भी लोग हैं वो सिर्फ ना घर में रहकर काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पे क्या होता है, जैसे हम दूसरी कंट्रीज़ में साइन करते हैं ना, ऑफिशियली जो साइन ऑथराइज साइन किए जाते हैं किसी भी ऑथराइज मतलब ट्रांजेक्शन वगैरह के लिए, बैंकिंग प्लेटफॉर्म या ऑफिशियल काम के लिए। लेकिन जापान में क्या होता है, ये जो आप देख सकते हैं ना, ये एक स्टैम्प है, हांको स्टैम्प, वहाँ पे ये स्टैम्प लगाई जाती है और ये सब जितने भी लोग हैं जो घर से काम कर रहे हैं तो वो क्या कर रहे हैं, उनकी जो ये स्टैम्प है वो ऑफिस में रखी हुई है। तो ये अब जो लोग इस स्टैम्प को लगाने के लिए उन वो ऑफिस जाएंगे तो फिर उनके ना कोविड नाइन्टीन के केस जो है वहाँ पे इस वजह से बढ़ रहे हैं क्योंकि वो स्टैम्प लेने के लिए ऑफिस में जा रहे हैं। तो इसकी ना मतलब क्रिटिसिज्म हो रही है कि इस चीज़ को आप हटा दीजिए, इसका एवेंडन कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, कौन सा बैंक वीडियो केवाईसी सुविधा की अनुमति देने वाला भारत का पहला बैंक बन गया है? इसका सही आंसर है option A, Kotak Mahindra bank. Kotak Mahindra bank देश का पहला बैंक है जिसने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा केवाईसी के नॉर्म्स को पूरा किया है। केवाईसी मतलब नो योर कस्टमर फैसिलिटीज़ को मतलब फुलफिल किया है। इसमें क्या होता है, इसने अलाउ किया है कि जो जो भी कस्टमर है उन्हें बैंक आने की ज़रूरत नहीं है। उनकी जितनी भी, जैसे उन्होंने कोई अकाउंट खुलवाया अपना सेविंग अकाउंट, तो जितनी भी उनकी ना फॉर्मेलिटीज़ होंगी जैसे कि पैन कार्ड्स या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर या फिर जो भी नंबर होगा बैंक अकाउंट नंबर, वो सारी इन्फॉर्मेशन उनके, उसके नाम, उसका एड्रेस, वो सब केवाईसी के द्वारा ऑनलाइन मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा ले ली जाएंगी। और ये पहला बैंक है। लेकिन अभी इसने पायलट बेसिस पर यह प्रोजेक्ट चलाया है जो कि सिर्फ सेविंग अकाउंट के लिए चलाया गया है। और जनवरी 2020 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने know by know your customer को अमेंड किया था, जिसमें ये बोला था कि आपने वीडियो बेस्ड मतलब केवाईसी कर सकते हो कस्टमर की, मतलब कस्टमर की जो केवाईसी है नो योर कस्टमर, वो वीडियो कॉन्फ्रेंस के द्वारा कर सकते हो। अगला क्वेश्चन, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस के रूप में मनाया जाता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन बी 18 मई। आप इस बार की थीम देख सकते हो यहाँ पर, museum for equality, diversity and inclusion. और इस दिन, ये जो दिन होता है ना 18 मई, इसको ना मतलब म्यूजियम डे के रूप में मनाया जाता है और लोगों को अवेयर किया जाता है म्यूजियम के बारे में और म्यूजियम के कार्यों के बारे में। और यह इसलिए भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि यह दिन जो है ये विशेष महत्व रखता है, क्योंकि म्यूजियम से हमें न केवल इतिहास को जानने का मौका मिलता है बल्कि सभ्यता और संस्कृति का भी ज्ञान होता है। और इस बार और हर बार क्या होता था कि जितने भी म्यूजियम्स हैं ना वो उनके जो सारे लोग हैं ना वो आपस में मिलते थे एक दूसरे से, लेकिन कोविड नाइन्टीन की वजह से ऐसा नहीं हो पाया। और आप सभी के लिए, आप सभी से हमने एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में क्विनिन नोंगला देव गांव समाचारों में है, यह किस राज्य में स्थित है? इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, यह मेघालय में स्थित है, क्यू नाइन नोंगलो देव विलेज।
और आप सभी के लिए एक रिवीजन क्वेश्चन, हाल ही में ट्रॉग्लोमेसिस ट्विटरी समाचारों में है, यह क्या है? आप सभी इसका आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में दीजिए। और इसी के साथ आज का करंट अफेयर यहीं समाप्त होता है। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.